नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। जुलाई का महीना आने वाला है, सभी राशियों के बारे में बात चल रहा है। आज इस वीडियो में तुला राशि की बात करेंगे। तुला राशि वाले जातक या जातिकाओं के साथ जुलाई का महीना कैसा जाने वाला है, बने रहिएगा क्योंकि जो बताऊंगा वो होकर ही रहने वाला, एक भी बात नहीं छोड़ना है। शुरू करते हैं। देखिए, जुलाई के महीने में मंगल एक तारीख को आने वाले हैं, मतलब कि वो राशि परिवर्तन करेंगे, सिंह राशि में एक तारीख को ही चले जाने वाले हैं। तो मंगल दसवें घर में जून के महीने में, अब ये मंगल आ जाएंगे, सिंह राशि में आने वाले हैं मंगल। तो क्या परिणाम होगा इसका? देखिए, जून के महीने मंगल दसवें घर में थे तो इसका परिणाम सातवें घर का और दूसरे घर का मिला होगा। मतलब कि कहीं ना कहीं पैसा सेविंग जो आप सोच रहे थे वो सेविंग नहीं कर पाए थे, पैसा को लेके सेविंग को लेके काफ़ी दिक्कत देखने को मिला होगा। कहीं ना कहीं मैरिज लाइफ, लव लाइफ, इन सब चीज़ों में भी दिक्कत देखने को ज़रूर मिला होगा। पैसा और लव लाइफ, मैरिज लाइफ में दिक्कत देखने को मिला होगा। अब क्या होगा? अब स्थिति चूँकि यहाँ पे जा रहा है और शनि का दृष्टि भी है, वक्री दृष्टि है, शनि का वक्री दृष्टि है, तो और सिंह राशि में आपके शुक्र भी चले जाएंगे, मतलब कि सिंह राशि में आपके शुक्र भी यहाँ पे चले जाएंगे। तो कहीं ना कहीं मंगल शुक्र आ रहे हैं ग्यारहवें घर में। क्या होगा? देखिए, कंडीशन तो अच्छा नहीं रहने वाला है। तो ये चीज़ आपको देखने को पहला बात क्या है, बहुत अच्छा, हाँ ये है कि जो नीच का परिणाम था, जो बहुत बुरा था, उससे थोड़ा बहुत राहत मिलेगा, लेकिन प्रॉब्लम तो वही का वही जस का तस रहने वाला है। जीवन साथी के साथ दिक्कत तो रहेगा और कहीं ना कहीं जैसे कि विवाह वगैरह का भी अगर बातचीत चल रहा है तो वो भी अच्छे से कंफर्मेशन अभी भी आपको विवाह को लेकर रिश्ते को लेकर नहीं मिलेगा। पार्टनरशिप, इन सब चीज़ों में भी आपकी दिक्कत बनी रहेगी। धन भाव को देखा जाए तो घर मकान प्रॉपर्टी को लेकर स्थिति जो जून के महीने में थी वैसे ही स्थिति रहेगी, कोई ज़्यादा चेंजिंग नहीं आएगी, हल्की फुल्की बस चेंजिंग है। नहीं तो धन पैसा सेविंग को लेके, जो आप सेविंग का सोच रहे थे तो पैसा को लेके, प्रॉपर्टी को लेके, इन सब चीज़ों को लेके कहीं ना कहीं संतान को लेके भी या संतान को कोई कष्ट वगैरह की चीज़ें का यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और लेफ्ट आँखों का ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा ये सब चीज़ें देखने को बस वही है, जून का ही है स्थिति, लेकिन थोड़ा बहुत हल्का फुल्का बस इम्प्रूवमेंट आएगा और कुछ इम्प्रूवमेंट का उम्मीद नहीं दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं सूर्य का। सूर्य भी चले जाएंगे सोलह तारीख को कर्क राशि में चले जाएंगे। तो अभी तक सूर्य जो है यहाँ पे आपके मिथुन राशि में थे, अब चले जाएंगे कर्क राशि में चले जाएंगे। और बुध भी चला जा रहा है कर्क राशि में। तो पहले सूर्य का स्थिति इस घर में थे, सूर्य यहाँ पे सूर्य थे पहले, अब चले जाएंगे दसवें घर में कर्क राशि में। तो पहले अर्निंग का कंडीशन देखे होंगे तो ठीक था, मतलब जैसा कि मंगल का जो पोजीशन था वो सेविंग को नुकसान कर रहा था, मतलब आप सेविंग नहीं कर पाए थे, खर्चे हो गए थे पैसे। लेकिन अब पहले जून के महीने में सूर्य बुध का युति था तो आपके अर्निंग के रास्ते में दिक्कत नहीं हुआ था, बस सेविंग खर्चा हो रहे थे, जो बचा के रख पा रहे थे वो कहीं फालतू में खर्चा हो गया, उसमें दिक्कत हुआ होगा जून के महीने में। लेकिन अब जून के महीने में अर्निंग बंद नहीं हुआ था, पैसा आने का जो स्रोत है उसमें और वृद्धि ही हुआ होगा, उसमें कुछ चूंकि बुध का इन्वॉल्वमेंट भी बुध का इन्वॉल्वमेंट भी मिल गया था। अब बुध कहीं ना कहीं भाग्य के मालिक है, तो अर्निंग में भाग्य का साथ भी था, तो कुछ नया काम, कुछ नया चीज़, कुछ नया ग्रोथ, कुछ प्रोग्रेस, ये सब चीज़ें आपको ज़रूर देखने को मिला होगा जून के महीने में। लेकिन अब क्या होगा, एक कदम और आगे जाओगे, क्योंकि अब अर्निंग जो है केंद्र में जा रहा है, केंद्र का बल मिल गया। और जब भी केंद्र का बल मिल जाता है ना, तो अभी तक जिनको प्रॉफिट नहीं हो रहा था, जो अभी तक जो प्रॉफिट नहीं कर पाते उनको प्रॉफिट होगा। और चूंकि आय का ही है तो बहुत से लोग जो नौकरी के सोच रहे थे, जो बिजनेस का सोच रहे थे, वो बिजनेस स्टार्ट कर पाएंगे, ग्रोथ होगा। नौकरी उनको मिल नौकरी उनको मिलने वाला है, जो नौकरी का सर्च कर रहे हैं उनको नौकरी मिल जाएगा जुलाई के महीने में। ये तुला राशि वालों को बात कर रहा हूँ। तो जो भी पैसा के लिए, जो अर्निंग के लिए सोच रहे थे, जो परेशान थे, उनको वो मिलने वाला है। और कुछ उपलब्धि मिल सकता है, कुछ ऐसा आपको पोस्ट मिल सकता है, एक लेवल आप आगे जा सकते हो, क्योंकि भाग्य का साथ भी है ना। पहले थे, पहले भी जून जून के महीने में भी मिला था, लेकिन अब एक कदम और एक्स्ट्रा मिलेगा। तो जो जून का महीना मिला तो अभी भी चल रहा प्रोग्रेस, अभी आप एक कदम और आगे जाओगे। और जिनका तुला राशि को नहीं हुआ था अब उनका हो जाएगा, कुछ अच्छा पोस्ट मिलेगा। ये सब चीज़ें देखने को ज़्यादा चांसेस हैं। और इसमें मन, जो अभी तक मन की मनोकामनाएं पूर्ण नहीं हो रही थी ना, अब वो मन की मनोकामनाएं भी पूर्ण होंगी, क्योंकि सूर्य का ही है ना, सूर्य का तेज, सूर्य का जो भी तेज ताकत होता है। पूरा परिश्रम किए थे लेकिन फल नहीं मिल रहा था, अब मिल जाएगा। परिश्रम का किया हुआ फल अब आपको मिलने वाला है।
शुक्र का भी गोचर सिंह में ही हो रहा है सात जुलाई के बाद से। तो शुक्र का बताया मैंने, शुक्र का शनि के साथ ही है, शनि शुक्र का युति है। शुक्र कंडीशन बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि मंगल यहाँ पे हैं तो बहुत अच्छा स्थिति शुक्र का भी नहीं। शनि का थोड़ा सपोर्ट मिला है, लेकिन शनि शुक्र शनि मंगल का योग है। मंगल तो साथ में है ना, तो ब्रेकअप की भावना है मंगल का होता है, ब्रेक करवाता है। तो लगन पे वक्री शनि का भावना है और छठे घर का, तो मतलब क्या होगा, छठे घर का है शनि का वक्री सपोर्ट है, शुद्ध शुद्ध सपोर्ट नहीं है, मंगल भी साथ में है। तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, और ये ग्यारहवें घर में है, ग्यारहवें घर को नुकसान देंगे शनि वक्री होके, वक्री दृष्टि है ना, और मंगल भी बैठे हैं। पैसा जो आएगा वो शुक्र में खर्चा हो जाएगा। शुक्र क्या है, अष्टम घर के स्वामी, तो इस स्वास्थ्य को लेकर नुकसान दे देगा, क्योंकि अष्टम घर स्वास्थ्य का लेकर पैसा भाई खर्च कहाँ होगा, पैसा खर्च जो, क्योंकि पैसा खर्च तो होना है, मतलब कि शुक्र को नुकसान, शुक्र को नुकसान देना है, तो शुक्र को नुकसान कैसे दे पाएंगे, वो पैसे से दे पाएंगे। भाई ये स्वास्थ्य का होता है, तो भाई शुक्र, अगर शुक्र को नुकसान देना है तो ये इसी का सपोर्ट लेगा ना, तो पैसा खर्च करवा देंगे, स्वास्थ्य में खर्चा करवाएंगे। स्वास्थ्य को लेके भी चीज़ें बहुत अच्छी इंडिकेट यहाँ पे शुक्र का नहीं कर रहा है। और चूँकि यहाँ पे लगन का भी स्वामी है, तो लगन के स्वामी में अगर संधि विच्छेद है तो कुछ आपके लाइफ से कुछ चीज़ें टूट सकता है, कुछ आपके लाइफ से चीज़ें दूर जा सकती हैं। वो लव लव लाइफ को भी ले सकते हो या लव रिलेशनशिप को भी ले सकते हो। तो कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपके लाइफ से दूर जा सकता है या लाइफ के कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, मतलब दूर जाने का ही चांसेस ज़्यादा दिखाई दे रहा है। और अष्टम घर के स्वामी है तो हेल्थ को लेके ही ज़्यादा चांसेस रहता है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा हेल्थ को लेके या कुछ ऐसा मंगल का इन्वॉल्वमेंट है तो कुछ दुर्घटना जैसी चीज़ें हो सकती हैं। तो यही सब थोड़ा सा हेल्थ को लेके ही है, बाकी कोई ऐसा मेजर दिक्कत का संकेत नहीं है। और बुध का है तो बुध जो है आठ तारीख को कर्क में जा रहे हैं, तो बुध जो है आठ तारीख को अगर कर्क में जा रहे हैं, मतलब इसमें बुध आ जाएंगे तो यही बुध तो इसमें आ रहे हैं ना, यही बुध इसमें आ रहे हैं। तो इसमें जब सूर्य बुध का युति है इसमें, और बुध भाग्य के मालिक ही बन रहे हैं, तो भाग्य को बढ़ोतरी करेंगे और कहीं ना कहीं बारहवें घर को बढ़ोतरी करेंगे।
तो भाग्य मजबूत हो रहा है, तो भाग्य मजबूत होता तो बता ही चुका हूँ कि उपलब्धियों का समय ये बहुत ज़बरदस्त है, ठीक। और बारहवें घर का भी अच्छा कर दिया, तो अभी तक अभी तक अगर आप बाहर जाने का सोच रहे थे या विदेश जाने का सोच रहे थे, कुछ जगह परिवर्तन करने का सोच रहे थे, तो वो चीज़ें हो जाएंगी। बिल्कुल तुला राशि वालों के साथ होने का योग दिखाई दे रहा है। और जो लोग अभी तक भर हॉस्पिटल में भर्ती हैं, जो लोग अभी बीमार थे, उनको अब बीमारी दूर होगा, वो वापस घर आ सकते हैं। वापस घर आने का उनका अच्छा संकेत है। और हो सकता है कि बुध का, देखिए बुध का योग बड़ा अच्छा बना है। बुध यहाँ से कर्क में आ गए हैं बुध, तो और चूँकि बारहवां घर क्या होता है, सुख का, आराम का, ऐशो आराम का, ठीक है। तो बारहवें घर से मतलब क्या है कि अभी भी आपका सुख मिल रहा है, आराम मिल रहा है। और अभी भी आप जो हो बारहवें घर का मतलब कि जैसे कि आप मान लीजिए कुछ खर्चा जो कर आ, मतलब कुछ अगर फालतू खर्चे हो गए होंगे तो वो फालतू खर्चा नहीं, जैसे बहुत लोग इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, पैसा लगा कर छोड़ देते हैं, तो उसका परिणाम अब आपको मिलने वाला है। बहुत से लोग ज़मीन छोड़ छोड़े तो उसका दाम बढ़ने वाला है। तो कहीं से लॉस किया हुआ चीज़ अब आपको प्रॉफिट देगा। तो बारहवां घर अच्छा होने का मतलब है कि अब सब अच्छा है, लॉस कुछ नहीं होगा, सब बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। और बस मेन यही होता है कि कुछ ऐसा काम करोगे, चूँकि कुछ ऐसा काम करोगे जिससे आपको प्रॉफिट हो सकता है, कुछ ऐसा चीज़ें होंगी जो आपको प्रॉफिट दिलवा सकता है। लाभ का घर ना, तो कुछ ऐसा है, लाभ लाभ हानि का होता है, तो लेकिन ये घर अच्छा हो गया है तो नुकसान नहीं देगा, आपको प्रॉफिट ही देगा। कहीं से कुछ प्रॉफिट होने के भी चांसेस, उम्मीद लगातार बना हुआ है। अब आपकी कुंडली में कैसा सूर्य है, कैसा मंगल है, कैसा बुध है, कैसा शुक्र है, इस पे डिपेंड करता है। अगर अच्छा है और मैं अच्छा बताया हूँ तो और अच्छा होगा, ख़राब है और मैं बुरा बताया हूँ तो और बुरा होगा। तो इस, इसका ध्यान रखना है। तो आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करके आप मेरे से बात कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करिएगा। जय हिंद।